लोकसभा चुनाव को लेकर यूथ कांग्रेस भी पुरजोर तरीके से तैयार हो गया है। अलग अलग मुद्दे बुना लिए हैं यूथ कांग्रेस ने। किसानों का मुद्दा हो, क्योंकि rajasthan के तीन जिलों में किसान आंदोलन चल रहा है, पंजाब और हरियाणा में किसान आंदोलन चल रहा है। इस मुद्दे को अब यूथ कांग्रेस बुनाएगा। rajasthan में यूथ कांग्रेस अब सड़कों पर उतरने के लिए तैयार हो गया है। भजनलाल सरकार को घेरा जाएगा। शहीद स्मारक से जो है सीएम हाउस तक पैदल मार्च निकाला जाएगा और न्याय की गुहार लगाई जाएगी। यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष विधायक Abhimanyu Poonia का कहना है, भजनलाल सरकार ने युवाओं से वादे किए, केंद्र सरकार ने भी युवाओं से वादे किए, किसान हितैषी होने की बात कही, तीन कृषि कानून बिल लेकर आए, सैकड़ों किसानों की मौत हुई, लेकिन किसान पीछे हटे नहीं और ऐसे में तीनों कृषि कानून को वापस लेना पड़ा। अब किसान अपनी उपज का न्यूनतम मूल्य की बात कर रहे हैं, लेकिन सरकार सुन नहीं रही। ऐसे में किसान आर-पार की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो गए हैं। rajasthan के तीन जिले, आपको बता दें वो तीन जिले कौन से हैं, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, अनूपगढ़। यहाँ के किसान उग्र होने के लिए तैयार हो गए हैं। पुलिस प्रशासन समझाइश का प्रयास कर रहा है, लेकिन किसान जस के तस हैं, आर-पार की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो गए हैं। अब किसानों को के मुद्दे को यूथ कांग्रेस बुनाएगा। यूथ कांग्रेस सड़कों पर उतरने के लिए तैयार हो गया है। कांग्रेस के अलग-अलग संगठन को अलग-अलग जिम्मेदारी दी गई है। एनएसयूआई संगठन की अगर बात करें, एनएसयूआई संगठन जो है अलग मुद्दे को बना रहा है। इसके साथ-साथ यूथ कांग्रेस अलग मुद्दे को बुना रहा है। कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व अलग मुद्दे को बनाने में लगा है और केंद्र की बीजेपी सरकार को घेरने में लगा है। अलग-अलग मुद्दों को बनाते हुए कांग्रेस के अलग-अलग संगठन जनता का मन टटोल रहे हैं। लेकिन जिस तरह यूथ कांग्रेस की जिम्मेदारी Abhimanyu Poonia को दी, Abhimanyu Poonia यूथ कांग्रेस के संगठन को मजबूत करने की दिशा में काम कर रहे हैं, क्योंकि Abhimanyu Poonia जानते हैं कि अब समय कम बचा है, लोकसभा चुनाव पास में है, ऐसे में धरातल पर उतरकर काम करना पड़ेगा, क्योंकि काम करेंगे तभी जनता का समर्थन मिलेगा। ऐसे में Abhimanyu Poonia ने अब पूरा तैयारी कर ली है, अपनी टीम के साथ सड़कों पर उतरने के लिए तैयार हो गए हैं। शहीद स्मारक से सीएम हाउस तक कूच की चेतावनी उनकी ओर से दे दी गई है। हालांकि किसानों का मुद्दा पूर्व में भी उठा था, जब बीजेपी विपक्ष में थी, जब किसानों के मुद्दे को बढ़ाने में लगी थी। बीजेपी का कहना था कि कांग्रेस ने सत्ता में आने से पहले कहा था कि हम सत्ता में आएंगे, एक से दस तक गिनती गिनेंगे और किसानों का कर्ज माफ हो जाएगा, लेकिन हुआ नहीं। कांग्रेस कह रही थी हमने तो कर्ज माफ कर दिया, लेकिन केंद्र के अधीन जो बैंक है उनका कर्ज माफ नहीं हुआ है। अलग-अलग आरोप प्रत्यारोप के दौर चले, लेकिन अब लोकसभा चुनाव पास में आ गए हैं, फिर से किसानों का मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है। किसानों को के मुद्दे को लेकर दोनों ही पार्टियां एक दूसरे पर आरोप लगाने में लगी है, लेकिन इन आरोप के आरोपों के बीच यूथ कांग्रेस ने भी कमर कस ली है।
यूथ कांग्रेस कल से मैदान में उतरेगा, सड़कों पर उतरकर किसानों को न्याय दिलाने की बात की जाएगी, रोजगार की बात की जाएगी, क्योंकि यूथ कांग्रेस का कहना है कि केंद्र सरकार ने युवाओं से भी वादे किए थे, काला धन लाने की बात भी कही थी, लेकिन काला धन आया नहीं, युवाओं को रोजगार मिले नहीं, युवाओं के रोजगार छिन गए। केवल जो है केंद्र सरकार आश्वासन पे आश्वासन दे रही है, युवाओं के साथ छलावा कर रही है, किसानों के साथ छलावा कर रही है, लेकिन अब देश का युवा किसान इनके छलावे में आने वाला नहीं है। यूथ कांग्रेस भी अब किसान और युवाओं के साथ है। किसान और युवाओं के मुद्दे को लेकर अब हम सड़कों पर उतरेंगे, इस तरह की चेतावनी यूथ कांग्रेस की ओर से दी गई है। बहरहाल देखने वाली बात यह होगी, क्योंकि यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष ने तो कह दिया पूरे विधानसभा सीटों पर, लोकसभा सीटों पर हम प्रदर्शन करेंगे, जनता का समर्थन भी हमें मिल रहा है, जनता के साथ हम केंद्र सरकार को, rajasthan की भजनलाल सरकार को घेरेंगे। Basant Pandey, TV9 Jaipur.